स्वागत है आपका मेरे चैनल पर मार्केट की information पर लेकर आ गया हूँ आपके लिए शानदार वीडियो। वीडियो के अंदर में बहुत सारी न्यूज़ है, वीकेंड है तो बहुत सारी न्यूज़ होंगी आपके लिए, तो आप गौर फरमाइएगा वीडियो पे। वीडियो को अगर आप स्किप करेंगे ये सोच के कि कुछ ज़्यादा इन्फॉर्म, देखिए इन्फॉर्मेशन से ही शेयर चलते हैं और इन्फॉर्मेशन से ही शेयर गिरते हैं। अगर ये बात समझ जाओगे ना आप तो वीडियो की इंपॉर्टेंस समझना स्टार्ट कर दोगे। तो यहाँ पर आपको मार्केट जो है कंसोलिडेटेड वे में देखने को मिला और लगभग लगभग फ्लैट बंद हुआ है मार्केट। और फ्लैट बंद होने के कारण बताता हूँ, इसके ऊपर जाने का कारण जो था वो था mid cap stock. Mid cap stock ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया। उसके अलावा आपके रिलायंस का जो शेयर था जियो फाइनेंस, उसने भी दो करोड़ का मार्केट कैप छू लिया, तो उसकी वजह से मार्केट काफ़ी सपोर्ट में रहा टाइप से। तो यहाँ पर जो आपको एशियन मार्केट से उसके अंदर में काफ़ी अच्छी रैली थी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज के शेयर में, इसलिए काफ़ी अच्छा जो है मूवमेंट आपको देखने वाला मार्केट के अंदर में। वहीं पर अगर हम बात करते हैं एचएफसीएल की, तो एचएफसीएल देखिए एक बार ऊपर जाने के बाद में वापस से नीचे की तरफ में जो है थोड़ा सा ड्रैग कर रहा है। प्रॉफिट बुकिंग आप इसको कह सकते हैं, लेकिन इसके अंदर में है बहुत बड़ी न्यूज़ ऑप्टिकल फाइबर को लेकर। तो ऑप्टिकल फाइबर बहुत बड़ी चीज़ है आने वाले टाइम के अंदर में, जब आप फाइव जी, सिक्स जी और इस तरीके की टेक्नोलॉजीज़ की तरफ में जाएंगे तब ऑप्टिकल फाइबर जो है वो आपको बहुत इंपॉर्टेंस होगा। तो वहाँ पर एचएफसीएल जो कि एक बहुत बड़ा शेयर रहा हुआ है अपने टाइम पे दो हज़ार रुपये का, और अभी आपको मिल रहा है कौड़ियों के भाव। अगर आप देखेंगे तो एक टाइम पर ये दस रुपये, सात आठ रुपये के आसपास में था और आज ये एक सौ ग्यारह पहुँच गया है। और ऑप्टिकल फाइबर का वापस टाइम आ गया जो कि शुरू में हुआ करता था। देखिए ऑनलाइन तो राय चल रही है कि भैया तीन सौ अस्सी रुपये से टूटकर और जो है शेयर काफ़ी नीचे आ गया। अब इस शेयर को खरीदने की लूट मच रही है और अभी कल के दिन में हमने देखा इंट्राडे के अंदर में सात परसेंट चढ़ गया था, लेकिन आज जो है काफ़ी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली yes bank के शेयर में। उससे पहले मैंने आपको बता दिया था कि भैया दो मेजर ब्लॉक डील्स हुई थी इसके अंदर में, एक हुई थी ग्यारह सौ करोड़ रुपए की और एक हुई थी दो सौ तीस करोड़ रुपए के आसपास की। ठीक है, दो मेजर ब्लॉक डील्स हुई थी जो कि उन्नीस तारीख के आसपास हुई थी, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं कब, तेईस तारीख के आसपास में। तो तेईस तारीख के आसपास में चीज़ क्या है इसके अंदर में, अभी नई latest news क्या है भैया, गोल्डमैन सैक्स ने जो है वो बोला है कि भैया yes bank को भेज दो, एसबीआई को भेज दो और आईसीआईसीआई बैंक को भेज दो, इनके टारगेट्स को उसने घटा दिया है। बैंक में गिरावट की वजह है वो यही न्यूज़ है जो कि आपको देखने को फिलहाल मिल रही है। तो जो बेसिकली क्या है कि आज जो है हमारा जो मार्केट कैप है वो डॉलर फाइव ट्रिलियन तक पहुंच गया है। ठीक है, अब यहाँ पर तीसरी बड़ी इकोनॉमी बनने के कगार पर भी ये बोल रहे कि आने वाले पाँच साल के अंदर में जो है हम दस ट्रिलियन डॉलर की जो है कंपनी बन जाएंगे, या आप कह सकते हैं देश बन जाएंगे। तो वो तीसरे नंबर पर काबिज हो जाएगा after Germany and Japan. Germany and Japan हमसे ऊपर हैं, देन उससे ऊपर चाइना है, देन सबसे ऊपर अमेरिका है। इकोनॉमी अगर बढ़ रही है, मार्केट कैप बढ़ रहा है, ऑब्वियस सी बात है सेंसेक्स बढ़ेगा, निफ्टी बढ़ेगी, बैंक निफ्टी बढ़ेगी, फिन निफ्टी बढ़ेगी, मिड कैप निफ्टी बढ़ेगी, सब कुछ बढ़ेगा और शेयर्स भी तो बढ़ेंगे। तो यही तो चीज़ है कि हमारे आज जो है एक सौ सत्तर करोड़, सॉरी एक सौ सत्तर कंपनियाँ जिनका मार्केट कैप वन लाख करोड़ रुपए से ऊपर पहुँच चुका है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कुछ लिस्टेड होती हैं, कुछ लिस्टेड नहीं होती। तो आप कभी कैलकुलेशन ये सोच के मत करना कि जो शेयर मार्केट में एक लाख करोड़ रुपए की कंपनी केवल वही है, जो लिस्टेड नहीं है वो कंपनी भी एक लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा की हो सकती है। इस कंपनी को मिला दस हज़ार करोड़ की डील। आप बताएं तो पांच प्रोजेक्ट को मंजूरी मिली, एक सौ उनचालीस का भाव था। आज अगर आप देखें तो एनबीसीसी ऊपर चढ़कर बंद हुआ और एनबीसीसी मैं आपको बताता हूँ एक सौ पचहत्तर छिहत्तर रुपये से गिरकर नीचे आया, लेकिन यहाँ पर वापस से स्ट्रॉन्ग काफ़ी बना हुआ है और ये वापस से शेयर जो है अपने हाई को छुएगा और अपने हाई को भी तोड़ेगा और एनबीसीसी रुकेगा नहीं। उसके बाद बात करता हूँ hdfc bank की। hdfc bank के लिए भी काफ़ी क्वेरीज थी, तो मैं आज hdfc bank को भी इसके अंदर में इंक्लूड कर लेता हूँ। hdfc bank को अगर आप देखेंगे तो पहले तेरह सौ रुपये के लेवल को इसने छू लिया, ठीक है। लगातार एक महीने की अगर मैं बात करूँ तो तेरह सौ अस्सी रुपये के लेवल को छुआ, उसके बाद ऊपर गया चौदह सौ पचास तक आया, फिर वापस से इसके अंदर में ये गिरावट हुई और अभी फ़िलहाल जो है चौदह सौ बीस रुपये के आसपास में चल रहा है। लेकिन अभी यहाँ से जो है एचडीएफसी के ऊपर में काफ़ी फोकस किया गया है ब्रोकरेज एजेंसी को लेकर और इसके टारगेट दे दिया गया और उसका टारगेट जो अभी आया है ना वो आ गया इक्कीस सौ रुपये पर शेयर का, ये इसका टारगेट आया। तो अगर आप यहाँ से भी बाय करते हैं तो आपको सात सौ रुपये पर शेयर का जो है फ़ायदा होने वाला है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये ब्रोकरेज एजेंसी कह रही है। तो यहाँ पर आपके सामने है one is to ten, one is to one का स्टॉक स्प्लिट। उसके बाद में ढाई सौ से चौदह सौ के आसपास में जो शेयर गया H D F C bank multiple investor money और बाय फॉर इक्कीस सौ टारगेट। मतलब इन्होंने ये पुरानी हिस्ट्री बताई है जो जो उसने किया था पहले, और उसके अलावा इक्कीस सौ का टारगेट यहाँ पर आपको दिया गया है नया। तो यहाँ से ये काफ़ी पोटेंशियल है इसके अंदर में। और एचडीएफसी के अंदर में कायस लगाए जा रहे हैं, काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ होने के बाद में भी शेयर पहले नहीं चला था, तो इस मंथ के अंदर में कायस लगा रहे हैं, जब फरवरी एंड होने वाला और मार्च शुरू होने वाला, तो इस मंथ में कायस लगाए जा रहे हैं कि यहाँ पर एचडीएफसी काफ़ी ऊपर जाएगा। और ऑलरेडी मैंने अडानी के लिए आपको काफ़ी बार बोल दिया था, अडानी ग्रीन एनर्जी सबसे नंबर वन शेयर, एटीजीएल और Adani total energy solution and Adani power, ये चारों शेयर जो है ना आपस में मिलकर काफ़ी बड़ा बन जाएंगे। लेकिन अडानी ग्रीन जो है ना वो काफ़ी फोकस में इसलिए कि दो हज़ार तीस से पहले पाँच सौ गीगावाट पूरा करने का लक्ष्य है और उसने ऑलरेडी इस चीज़ को स्टार्ट कर दिया है। अडानी ग्रीन एनर्जी बहुत बड़ा शेयर है और बहुत जल्दी ऊपर भागेगा। मैंने आपको ऑलरेडी इसका एसएल वगैरह जो है पेड ग्रुप में ही मैंने उसको बता दिया है। आप अठारह सौ रुपये के एसएल के साथ में आप उसको होल्ड कर सकते हैं। आप मैंने एटीजीएल के भी एसएल बताए हैं, मैंने अडानी टोटल एनर्जी सोल्यूशन का भी एसएल बताया। अगर आपको यकीन नहीं आता तो कल या पिछला वाला वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं डिस्काउंट पर शेयर बेच रहा बैंक, खरीदने की मची लूट और पैंतीस रुपये कीमत है। इसका नाम है South Indian Bank. और South Indian Bank ने क्या किया है, वन इस टू फोर का क्या दिया है, राइट इशू दिया। मतलब चार शेयर होंगे तो आपको उसके बदले एक राइट इशू करने का, अप्लाई करने का आपको अधिकार होगा या राइट होगा, आप ये कह सकते हैं। तो मतलब अगर आपके में 400 शेयर है तो आप 100 शेयर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं राइट इशू। राइट इशू आप अप्लाई कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। आपको एक बार के लिए वो अपने पोर्टफोलियो में दिखाता भी है कि देखो आपको इतना बड़ा फ़ायदा हो रहा है, अगर आप अप्लाई करते हो तो इतना फ़ायदा आपको हो जाएगा, अदरवाइज़ आप नहीं करते हैं तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पास में रामा steel tubes का क्या करें भैया, Rama steel tubes जो है वो ना वो काफ़ी अच्छा चढ़ कर आया। कंसोलिडेशन था एक टाइम में तैंतीस रुपये का था, उसके बाद में ऊपर गया छियालीस रुपये के आसपास में नीचे गिरा और वापस से इसके अंदर में बढ़त आनी स्टार्ट हुई, वापस चौवालीस रुपये के आसपास में आ गया। अब इसके अंदर में पाँच साल की चार्ट की बात करूँ तो भी आप देख सकते हैं इसके अंदर में पाँच साल का चार्ट, लॉन्ग टर्म चार्ट की अगर मैं बात करूँ 2015 में तीन रुपये के आसपास में शेयर तो उसका नीचे गिरा, आप देख सकते हैं एक रुपये के आसपास में शेयर था और वहाँ से अभी बयालीस रुपये का हो चुका है, मतलब बयालीस टाइम ऊपर जा चुका है। लेकिन शेयर अभी भी काफ़ी बढ़िया है, कभी भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो इसके अंदर में हमें क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आप इस लेवल पर भी आपने ख़रीदा हो, चाहे इस लेवल पर ख़रीदा हो, चाहे इस लेवल पर ख़रीदा हो, इसका जो एस एल है ना वो है अड़तीस रुपये का। अड़तीस के एस एल के साथ में आप इसको होल्ड कर सकते हैं। फ्रेश लोग भी इसको यहाँ पर बाय कर सकते हैं अड़तीस के एस एल के साथ में। अब इस पर बार बार चीज़ पूछने की ज़रूरत ना पड़े, अड़तीस का एस एल आपको रखना है। छियालीस का इसका पहला शॉर्ट टर्म टारगेट है, थोड़ा सा बड़ा मिड टर्म टारगेट इसका तिरपन रुपये है और लॉन्ग टर्म टारगेट इसका पिचहत्तर रुपये के आसपास में है। उसके अलावा तीन सौ पर मंथ वाला जो हमारा ग्रुप है उसके अंदर में आप क्या कर सकते हैं, डेली पैसा कमा सकते हैं और एक साल की फीस आप इजीली निकाल सकते हैं। मार्केट पॉजिटिव ओपन होगा। बजाज ऑटो के अंदर में जो न्यूज़ थी वो आपको देखने को मिली थी। वोडाफोन की न्यूज़ मैंने आपको कल वाले के अंदर में दे दी थी। यहाँ पर आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ऑलरेडी न्यूज़ है, तो आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर का मंडे को भागा है ना, तो ये मत बोलना क्यों भागा है। पेड ग्रुप वालों को पहले से मिल गई, अगर उनको बाय करना है तो पहले से बाय कर लेंगे। उसके अलावा ऑल इंडिया की न्यूज़ मैंने आपको बता दी फैट के साथ में प्रताप स्नैक्स ने जो क्लैरिफिकेशन था वो अपना दे दिया। आईटीसी के ऊपर में वो सोना बीएलडब्ल्यू के ऊपर भी बहुत बड़ी न्यूज़ आई, तो सोना बीएलडब्ल्यू रखने वालों के लिए भी काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। ये केवल पेड ग्रुप के अंदर मिलती है, आपको मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि ये न्यूज़ क्या है, अब पुरानी हो गई, अब दो दिन के लिए छुट्टी है, अब मंडे को जैसे मार्केट ओपन होगा तब आप इस न्यूज़ का कोई उपयोग नहीं कर पाएंगे। आपको ये हिंदी और इंग्लिश दोनों मिल जाता है, मार्केट खुलने से पहले आपको ये दोनों न्यूज़ है मिल जाती है। उसके अलावा आपको यहाँ पर क्या चीज़ मिलती है, stock split, insider trading, international news. उसके अलावा आपको इंट्राडे चार्ट यहाँ पर मिलते हैं। देखिए यहाँ पर आपको क्या बाय करना होता है, इंट्राडे के ऊपर में स्टॉक बाय करना होता है। तो आज का जो स्टॉक चला था वो था सूर्योदय, और सूर्योदय के अंदर में लोगों ने पैसा कमाया। पांच स्टॉक दिए थे, सूर्योदय चल गया और सूर्योदय के अंदर में लोगों ने छः परसेंट का गेन आपको कमाया, वो मैं दिखा दूंगा। जियो फाइनेंस को जो मैंने एक महीने पहले दिया था वो भी चल गया। एमओएल जो मैंने दो दिन पहले दिया था इंट्राडे के अंदर में वो भी चल गया, दस परसेंट से ज़्यादा का उसने रिटर्न निकाल के दिया और इंडियन मार्केट ऐप हिट कर गया पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी। अब यहाँ पर यही न्यूज़ आपको हिंदी मिल गई और ये देखिए सूर्योदय का आपको स्क्रीनशॉट यहाँ पर दिखाती है कि ये सूर्योदय है और इसके अंदर में आप देख सकते हैं, ये मैंने इसको बड़ा भी कर देता हूँ, ये सूर्योदय सोलह सौ रुपये का इन्होंने प्रॉफिट भी कमाया है सीधा सीधा। तो यही वाली चीज़ है कि भाई आपके ऊपर में कि आप कैसे क्या करते हैं।
तो जिस शेयर की बात करने वाले हैं उसका मार्केट कैप देखिए अस्सी करोड़ रुपए का रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयर इक्विटी दोनों पॉजिटिव के अंदर में है। कंपनी का पी जो छत्तीस के आसपास में अगर आप शेयर देखें तो लगभग पौने चार रुपए से चलकर आया और साढ़े नौ रुपये तक गया। उसके बाद में अभी सात रुपये छियासठ पैसे के आसपास में है। तो शेयर जो है काफ़ी अच्छा चल रहा है, काफ़ी अच्छा जो है रिटर्न आपको यहाँ पर दे रहा है। उसके अलावा नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात करूँ तो नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर काफ़ी पॉजिटिव आपको नज़र आ रहा है। और अगर ईयरली नेट प्रॉफिट की मैं बात करूँ तो ईयरली नेट प्रॉफिट भी आपको काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहा है इस कंपनी के अंदर में। कंपनी ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। कंपनी अपनी जो बोरिंग्स है उनको देखिए कम करती जा रही है। यहाँ पर देखिए चौवालीस थी, इकतालीस थी, सैंतीस थी और अपने रिजर्व को बढ़ाती जा रही इक्कीस, चौबीस, पच्चीस तक जो है रिजर्व बढ़ रहे हैं कंपनी के। जो बेसिकली शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी अगर आप देखेंगे तो पहले उनचास चौदह का था, फिर वो उनचास बयासी का हो गया, फिर वो पचास दस का हो गया। तो इस तरीके से प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को भी जो है यहाँ पर बढ़ाया। कंपनी इसका नाम है गारमेंट मंत्र लाइफस्टाइल लिमिटेड। कंपनी 2005 में आई थी और जिसके मैन्युफैक्चरिंग, सेलिंग, डिस्ट्रीब्यूशन इन सब का काम करती है। Fabric, hosiery, garment providing related services के अंदर में। वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करते हैं। अगर आपको इस शेयर को बाय करना है तो भी आप इस शेयर को बाय कर सकते हैं और इसी लेवल पर आप चाहें तो बाय करके जो है इसके ऊपर में सात रुपये सत्तर पैसे पर भी अगर आप बाय करते हैं तो सात रुपये का एसएल लगा के इसको साढ़े आठ के शॉर्ट टर्म टारगेट और लॉन्ग टर्म के जो है बेसिकली साढ़े नौ के टारगेट के साथ में जो है होल्ड कर सकते हैं फिलहाल के लिए।